देखिए जो आसाम की जो मुखमंत्री है वो सस्ती लोग प्रियता के लिए इस तरह से करते हैं यह कौन यह केवल सस्ती लोग प्रियता चाहते हैं और यह भाजपा के लोग गोने मुसल्मान भाईयों को एक सौफ टार्गेट बना लिया है कसी ना किसी प्रकार से यह मायनॉर्टि के लोगों को अलपशंख्ये को यह भाजपा के लोग तंग करना चाहते समाज में नफरत हिना पैदा करा चाहते हैं ये लोगों को पता होना चाही कि देश के अजादी में सभी लोगों का खुर्मानी रहा है, मुसल्मान भाईयों का भी रहा है, इसको दरकिनार नहीं किया जा सकता है, और इस देश में सन्विधान के अनुसार सभी को जो है, इजाजत है, हर धर्म को समानता है, हर धर्म का मान करता है यह हमारे सन्विधान में लेकिन भाजपा की लोग आपको पता है यह विधान समा में को भाजपा का मेले या मंत्री बंदर के तरह कूद रहा था अब बोल रहा था कि वोटिंग का अधिकार छीन लेंगे मुसल्मानों का हम एक बार खड़ा हुए ठंडा दियो उसके से खड़ा हुआ है क्या कोई भाजपा के लोग इसी तरीके का काम करते रहते हैं और आश्यारी के बाते मुख्यमंत्री की उचुपे इस मामले में कोई माई का लाल नहीं है हम लोगों के रहते हुए मुसल्मान भाईयों का अधिकार छीन सके हम लोग हमेशा से लड़ते र यह केवल सस्ती लोग प्रियता चाते हैं और यह भाजपा के लोग गोने मुसल्मान भाईयों को एक सौफ्ट टार्गेट बना लिया है कभी वफ्ट बोट का आ जाता है बिल कभी सीए नर्सी का आ जाता है बिल किसी ना किसी प्रकार से यह माईनॉर्टी के लोगों को जादी में सभी लोगों का खुर्मानी रहा है मुसल्मान भाईयों का भी रहा है इसको दर्किनार नहीं किया जा सकता है और इस देश में सन्विधान के अनुसार सभी को जो है इसाजत है हर धर्म को समानता है हर धर्म का मानता है यह हमारे सन्विधान में लेकिन भाजपा क कि लोग आपको पता है यह विदान समामे को भाजपा का मंत्री बंदर के तरह कूद रहा था अब बोल रहा था कि वोटिंग का अधिकार छीन लेंगे मुसल्मानों का हम एक बार खड़ा हुए ठंडा दियो उसके बाद से खड़ा हुआ है क्या कोई भाजपा के लोग इसी त अधिकार छीन सके हम लोग हमेशा से लड़ते रहे और आगे भी लड़ते रहे अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें